2024 में इन्वर्टर एसी सस्ती आने लग गई हैं, नॉन इन्वर्टर एसीज महंगी आने लग गई हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का सपोर्ट है इसमें, जो कि आप इस वीडियो में डिटेल में आगे देखेंगे। एंड मेरा खुद भी मन नहीं करता है कि अमेजोन से सिर्फ रिव्यूज़ या इन्फॉर्मेशन उठाकर आप वीडियो बनाकर आपको दे दूं, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा शोरूम अपने आसपास के एरिया में विजिट करूँ, ताकि आपको अच्छी जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है प्रोडक्ट की, वो मिल पाए। एंड जो यूज़ किया हुआ प्रोडक्ट होता है वो मैं बता देती हूँ, ये मैंने यूज़ किया है। शोरूम पे जाके पूरी तरह प्रोडक्ट टेस्ट तो नहीं हो पाता है, लेकिन हाँ, नई इन्फॉर्मेशन, नए की फीचर्स हर साल के वो आपके सामने मैं रख देती हूँ वीडियो के माध्यम से। एंड मेरे पास का एरिया बरेली है, तो मैं बरेली से शोरूम विजिट करती हूँ, तो इसलिए ये वाला जो वीडियो है वो अशोका इलेक्ट्रॉनिक्स बरेली से लिया गया है, जहाँ पर sir inverter versus non inverter ACs के बारे में डिटेल में कंपैरिजन मुझे बताएंगे, जो आप देखेंगे। अच्छा, ये जो नॉन इन्वर्टर एसीज और इन्वर्टर एसीज, क्या मतलब कौन सी महंगी कौन सी ज़्यादा सस्ती होती है?
आज की डेट में अगर आप देखेंगे तो non inverter ACs inverter ACs से महंगे हैं।
हाँ, वही वही मैं पूछना चाह रही हूँ, ऐसा क्यों?
पिछले साल से एक्चुअली कंपनी का जो प्रोडक्शन है वो नॉन इन्वर्टर एसी का बहुत कम हो गया है। कंपनी टोटल फोकस कर रही है इन्वर्टर एसीज के ऊपर।
ऐसा क्यों हुआ है?
ऐसा इसलिए हुआ है because of ऊपर से गवर्नमेंट का प्रेशर है, क्योंकि इन्वर्टर एसीज जो होते हैं वो कम कंजम्पशन ऑपरेट करते हैं। तो that's the reason पीछे से गवर्नमेंट प्रेशर कर रही है कि अगर आपको कोई ऐसी डिवाइस बनानी है जिसका इलेक्ट्रिक कंजम्पशन कम हो, वो मार्केट में स्प्रेड होगी तो उतना ही कंज्यूमर का कंजम्पशन कम हो जाएगा, तो गवर्नमेंट पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन का लोड कम हो जाएगा।
हाँ, कम होगा।
तो that's the reason ये पीछे से ड्राइव है, तो उसको कंपनी सपोर्ट कर।
अच्छा, इसलिए गवर्नमेंट से सपोर्ट है, इसलिए क्योंकि इन्वर्टर एसी कम पावर लेती है, इसलिए वो ये कह रहे हैं उसको थोड़ा लो पर बेचो।
बिल्कुल that's the reason.
O
और कंपनी का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है इन्वर्टर एसीज का, तो जब किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वो कम हो जाती है।
अच्छा, लेकिन यूज़र फ्रेंडली कौन सी है इन्वर्टर? यूज़र को क्या अच्छा लगता है, इन्वर्टर या नॉन इन्वर्टर?
देखिए यहाँ ना अलग अलग परसेप्शन है। मेजर डिफरेंस ये होता है कि अगर हम इन्वर्टर एसी की बात कर रहे हैं तो उसमें जो पावर सेविंग होती है वो तब बहुत फ़ायदेमंद होती है जब आप एसी की रनिंग को लंबा करें।
हाँ हाँ,
मतलब एक बार एसी को ऑन करने के बाद एटलीस्ट कम से कम 10 आवर्स तक आप एसी को बंद ना करें तो आपको पावर सेविंग बहुत अच्छी मिलेगी। लेकिन हाँ, अदरवाइज नॉन इन्वर्टर और इन्वर्टर एसी में मोर और लेस एक सी कंजम्पशन होती है।
अदरवाइज कोई।
बट
लेकिन एक थोड़ा सा डिफरेंस होता है, मेरे घर पे भी दो टाइप की लगी हुई है। जब मैं नॉन इन्वर्टर चलाती हूँ तो एकदम से कूलिंग हो जाती है, इन्वर्टर चलाती हूँ तो वो धीरे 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 उठती है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। उसका रीज़न ये है कि जो इन्वर्टर एसीज होते हैं वो डीसी सप्लाई ऑपरेटेड एसीज होते हैं। उनमें एक आउटडोर में सर्किट यूज होता है जो एसी से डीसी को कन्वर्ट करता है। उस वजह से जब डीसी से चलती है चीज़ तो वो थोड़ा स्लो मूवमेंट होती है, और जो नॉन डीसी यानी एसी से चलने वाली चीज़ होती है वो एकदम से कूलिंग पुश करती है। तो यही डिफरेंस है।
जिसकी वजह से ये आपको डिफरेंस फील होता है।
अच्छा, ये जो नॉन इन्वर्टर एसी है इसमें स्टेबलाइज़र लगाना पड़ता है।
आप इस बात को कह सकते हैं, लेकिन जहां तक आजकल वोल्टेज पोजीशंस हैं it's all good. अगर आपके यहाँ वोल्टेज 220, 200, 180 से लेकर के 250 के बीच आ रही है तो आप किसी भी एसी में स्टेबलाइजर मत लगाइए, जरूरत नहीं पड़ती।
वैसे अगर स्टेबलाइज़र लगाओ तो मुझे लगता है कि बहुत ही मतलब अगर इंसान सो रहा हो तो वो जब लाइट का फ्लक्चुएशन होता है तो डिस्टरबेंस होती है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, पता नहीं होता कि पीछे से सप्लाई कैसी इन होगी कैसी आउट होगी, हम उसको वॉच नहीं कर सकते। तो इस ट्रबल से बचने के लिए लोग स्टेबलाइजर लगा लेते हैं, फायदा रहता है उससे, मशीन सेफ रहती है, जिससे मशीन की लाइफ भी बढ़ जाती है।
अच्छा, ये जो LG में अभी मैं शोरूम से पता करके आई, उन्होंने बोला हाँ LG तो I think non inverter बनाता नहीं।
बनाता ही नहीं, एब्सोल्युटली।
हाँ, तो और जो ये जो नॉन इन्वर्टर अदर ब्रांड्स में है, अगर मैं वो बाई करती हूँ तो उसका स्टेबलाइज़र मुझे 3, 4, 5 हज़ार का लेना पड़ेगा।
अप्रॉक्स 2500 से लेकर के 3500 तक के स्टेबलाइजर्स अवेलेबल है अच्छे से अच्छे कंपनी।
अच्छा, तो आपके पास भी LG की एसी है?
No, I am not dealing in LG because of मेरा फोकस एक्चुअली में ज़्यादा नॉन इन्वर्टर की तरफ रहता है, because of हाँ कस्टमर को अगर कंजम्पशन सेम मिलती है तो पॉइंट ये रहता है कि इन्वर्टर एसीज में ना फॉल्ट के चांसेस थोड़े ज़्यादा होते हैं, नॉन इन्वर्टर में वो बहुत कम होते हैं।
non inverter.
तो कस्टमर फ्रेंडली अगर आप जो अभी आपने पूछा था तो non inverter ACs are more customer friendly in comparison of inverter.
हाँ, उसका मेंटेनेंस का भी थोड़ा रहता है, अगर नॉन इन्वर्टर है तो सर्विसिंग जल्दी मिल जाएगी।
बिल्कुल ठीक कहा,
लेकिन आप एक पॉइंट नोट करने वाला है कि जब गवर्नमेंट ने ऐसा रूल बनाया है कि इन्वर्टर को ज़्यादा बेचो because of power consumption, तो फिर उनको ये सर्विसिंग का भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए क्योंकि मेंटेनेंस का।
बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो, लेकिन कंपनीज के पास एक कैपेसिटी है किसी भी चीज़ को सप्लाई करने की। If inverter ACs के अंदर पीसीबी फॉल्ट आता है जो जनरली होता है, तो उसमें वो टाइम टेकिंग है because of PCB company से रिप्लेस होती है, वो रिपेयर नहीं होती। वो एक इशू रहता है जिसकी वजह से 15-20 दिन 25 दिन करीब कंपनी से पीसीबी आकर के कस्टमर तक लगने में लग जाता है, जो कस्टमर को डिससेटिस्फाई कर देता है because of customer गर्मी के समय में अगर 20-25 दिन एसी ना चले तो डिससेटिस्फेक्शन होता है।
हाँ, नहीं, और थोड़ा सा मेंटेनेंस जो कॉस्ट होती है वो भी मेंटेनेंस में ज़्यादा खर्च होती है।
बिल्कुल ठीक है, 5 साल की कंपनी ने वारंटी दे दी है, लेकिन 5 साल के बाद तो अगर पीसीबी खराब होती है तो that is a costly part, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट अभी वो टाइम पीरियड आया नहीं है क्योंकि
लेकिन अगर एसी में कोई थोड़ी भी माइनर भी प्रॉब्लम है तो हम तो यूज़ करने वाले कभी उसे ठीक नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर हम बाहर से कस्टमर केयर को फ़ोन करेंगे तो वो ही आने में और फिर उसके मतलब पैसे ज़्यादा लेते हैं, विजिटिंग चार्जेस।
नहीं, ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ से सर्विस करा रहे हैं, क्या आपको सर्विस मिल रही है। अब हमारे यहाँ देखिए, हम सेल्स एंड सर्विस दोनों ऑपरेट करते हैं। अगर हमारे यहाँ से करते हैं तो we give that thing in a very low cost in a very prompt service. तो ये हमारी अपनी ASP है, if you search on Google तो हमारी रेटिंग सबसे हाई है इसी चीज़ में।
अच्छा, तो ये आपका अशोका है, तो अगर
अशोका इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से मेरा शोरूम है बरेली में, तो we are giving sales and service both.
हाँ हाँ, तो
Civil lines में है ये, मिशन हॉस्पिटल के सामने, राइट।
दोनों देते हैं। हाँ हाँ हाँ, ठीक है।
अच्छा, तो नॉन इन्वर्टर, सॉरी हाँ, इन्वर्टर वाली में अगर आप सर्विसिंग देंगे तो मान लीजिए मैंने ख़रीदी आपकी इन्वर्टर एसी आपके यहाँ से और मैंने लगाई अपने होम टाउन में दातागंज में, उसमें कोई प्रॉब्लम आ गई वारंटी के अंदर, पहले बताइए वारंटी के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई और मैंने आपसे कांटेक्ट किया तो आप कितनी दिन में जो सर्विसिंग जो पर्सन है उसको भेज पाएंगे?
बिल्कुल ठीक है। देखिए, जब आउट ऑफ सिटी की बात होती है तो we are just bound कि हम वो प्रॉपर सर्विस सर्विस सेंटर के थ्रू ड्राइव करें।
हाँ
तो वहाँ पे क्या होगा कि हम सर्विस सेंटर हम कॉल लॉग कराएंगे आपके बिहाफ पर ऑन the कंपनी, हम उसे अपने जो भी सेल्स एरिया मैनेजर हैं हम उनको फॉरवर्ड करते हैं, तो वो उस चीज़ को प्रॉपर वे में और जल्दी करा देते हैं।
हाँ
जब हमारे थ्रू कोई कॉल जाती है तो उसके ऊपर थोड़ा सा अटेंशन अलग होता है because of customer के तरीके से वो अपने तरीके से हैंडल होती है, और जब डीलर के थ्रू पुश होती है कोई भी कॉल तो वो थोड़ा सा उसके ऊपर अटेंशन और उसकी प्रॉम्प्टनेस बढ़ जाती है।
हाँ। अच्छा, बरेली के अंदर अगर कोई लेता है तो 24 घंटे के अंदर उसको मिल जाए?
24 आवर्स के अंदर हम कोशिश करते हैं कि कस्टमर के घर पे विजिट करके और जो भी प्रॉब्लम है उसको मैक्सिमम से मैक्सिमम सॉल्व कर दें। जहां तक पार्ट अवेलेबिलिटी की बात है, अगर वहां कोई चीज़ अटकती है तो वो उस पर थोड़ा सा टाइम लग जाता है, वो भी हम कोशिश करते हैं कि विद इन the 3 और 4 डेज सॉल्व हो जाए।
अच्छा, तो विद इन वारंटी भी विजिटिंग चार्ज देने पड़ते हैं?
No no no, warranty period में customer doesn't pay anything, out of warranty में विजिटिंग चार्ज होता है।
Out of warranty, out of warranty visiting. ठीक। तो आप देख सकते हो ये मेरी मार्केट रिसर्च है एंड मैं मार्केट रिसर्च करती रहती हूँ, कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा करने की, मैंने स्टार्टिंग में बताया है। एंड जो प्रोडक्ट मैंने बाई किया होता है, यूज़ किया होता है, उसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो मेरे चैनल पर मिल भी जाएंगे और आगे भी आपको मिलते रहेंगे। एंड कोई प्रोडक्ट रिव्यू करते टाइम मुझे अमेजॉन पे अच्छा लगता है, उसकी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है, जैसे बेस्ट सेलर या कोई की फीचर अच्छा लगता है, तो मैं आपको रिव्यू करते टाइम बता देती हूँ ये अमेजॉन की इन्फॉर्मेशन है जो मुझे अच्छी लगी। ना ही मैंने इस प्रोडक्ट को बाई किया है, ना टेस्ट किया है, ना शोरूम पर जाकर देखा है। पहले मैं आपको इस चैनल पर इतना नहीं बताती थी क्लियरली, लेकिन अब मैं आपको डायरेक्टली क्लियरली बता रही हूँ, जिससे आपको बिना फिल्टर के आपके पास सीधी इन्फॉर्मेशन पहुंचे और आपको प्रोडक्ट बाय करने में सीधी सीधी हेल्प हो जाए कि कौन सा प्रोडक्ट इसने यूज किया है एंड कौन सा बाय किया है, कौन सा शोरूम पे जाकर सिर्फ दिखाया है। ये मेरे काम करने का तरीका है। अगर आपको ये काम करने का तरीका अच्छा लगता है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।